नमस्कार आप सभी लोगों को। आज के चैप्टर में हम बात करने जा रहे हैं new questions and new ideas. Class six का ये बुक है और चैप्टर नंबर सिक्स है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब पहले चैप्टर ऑफ द थीम थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं कि भाई ये कहना क्या चाहता है, नए क्वेश्चंस यानी कि इस पूरे पूरे चैप्टर में हम यहाँ पर एनालिसिस करने वाले हैं जैनिज्म और सॉरी जैनिज्म और बुद्धिज्म के बारे में। एक नया धर्म रहा तो जाहिर सी बात है कि कुछ नए क्वेश्चंस और नए ideas का जनरेट होना, पैदा होना जाहिर सी बात रही। तो पॉइंट नंबर वन से डिस्कस करूंगी, बाकी बातें हम वीडियो को जैसे जैसे आगे बढ़ाते जाएंगे तो वैसे वैसे मैं आपको बताती चली जाऊंगी। क्लास सिक्स के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग ही मैं चीज़ों को यहाँ पर डिस्कस कर रही हूँ। जैसे ही हम अलग अलग क्लासेस के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग चीज़ें पढ़ेंगे उतनी ही ज़्यादा एलेबोरेटेड और डीप डिस्कशन यहाँ पर की जाएगी। फिलहाल एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग को हम डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं। तो गौतम बुद्ध के बारे में बात करेंगे। चाइल्डहुड नेम उनका रहा सिद्धार्थ, हिंदी इंग्लिश दोनों में आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। 563 बीसी में उनका जन्म होता है। फर्स्ट सरमन यहाँ पर कुशीनगर नहीं आएगा, यहाँ पर सारनाथ है, तो इसको ठीक कर लीजिएगा हिंदी और इंग्लिश में भी। एनलाइटनमेंट की अगर बात की जाए तो ज्ञान प्रतिबोध गया, तो आप ध्यान में रखेंगे कि 35 वर्ष की आयु में उनको सबसे पहली बार हुआ और जीवन का अंत उनका 483 बीसी में कुशीनगर में हुआ। तो ये आपको ध्यान में रखना है। फैक्ट्स और एनालिटिकल दोनों बेसिस पे ये सवाल पूछे जाते हैं, तो ये इतना आपको ध्यान में रखना है। आगे हम बात करने जा रहे हैं ज्ञान प्राप्ति यानी एनलाइटनमेंट के बारे में। तो उनका हमने ये जाना जन्म सबसे पहले कहाँ हुआ, कैसे उन्होंने प्रतिबोध गया को प्राप्त किया, और फिर हमने फर्स्ट स्लाइड में ये जानने की कोशिश की कि किस तरीके से उन्होंने अपने जीवन का अंत किया। तो एनलाइटनमेंट में हम कोशिश करें जानेंगे जानने की कि किस तरीके से उन्होंने, किस तरीके से सिद्धार्थ गौतम बुद्ध की तरफ अग्रसर हुए, उनके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले उन्होंने एक बुजुर्ग व्यक्ति को देखा, एक, एक फिर उसके बाद बीमार, फिर मृत, फिर साधु व्यक्ति को देखा। उनतीस वर्ष की आयु में ज्ञान की खोज में निकल पड़े और बहुत सालों तक भ्रमण किया और पैंतीस साल की आयु में आते आते बोधगया में निरंजना नदी के किनारे, अंडरलाइन कर रही हूँ, पीपल वृक्ष के नीचे नीचे उन्होंने बुद्ध को जो है ज्ञान की प्राप्ति हुई। और इसके बाद पहली बार सारनाथ में, जो वाराणसी में स्थित है, वहां पर उन्होंने सबसे पहले कौंडिन्य और अपने बाकी साथियों के साथ सबसे पहले अपना उपदेश यानी ज्ञान का उपदेश दिया। यहाँ पर थर्ड नंबर स्लाइड में डिस्कस करने जा रही हूँ उनके शिष्यों के बारे में। तो गौतम बुद्ध के शिष्य आनंद और उपाली थे। बुद्ध ने सबसे पहली बार शिक्षा सामान्य लोगों को प्राकृतिक भाषा में दी। इसका सबसे बड़ा कारण ये रहा कि आप अपनी जो है लोकल लैंग्वेज में बड़ी आसानी से लोगों तक अपनी बातें और शिक्षाओं को पहुंचा पाएंगे। कहीं ना कहीं बुद्धिज्म के बहुत ज्यादा फैलने और स्प्रेड होने का सबसे बड़ा कारण भी यही माना जाता है। उन्होंने बताया कि अंतिम जो लक्ष्य रहेगा वो निर्वाण आपका रहेगा, जिसको हम दूसरी भाषा में मुक्ति प्राप्ति कह सकते हैं।
और उसके बाद इन्होंने कहा कि भाई सारनाथ में स्तूप का निर्माण करवाया, हम उसी सारनाथ की बात कर रहे हैं जो वाराणसी में स्थित है, धमकेतु स्तूप के नाम से इसको जाना जाता है। अगर शिक्षाओं की बात की जाए तो उनका ये मानना था कि जीवन में जितनी ज़्यादा हम सबसे ज़्यादा जो दुख उत्पन्न होते हैं वो हमारी इच्छाएँ यानी डिजायर्स जो हैं, सारे के सारे कारण हैं हमारे कष्टों और दुखों का। उन्होंने बताया कि तृष्णा यानी इच्छा को समाप्त करना काफ़ी आवश्यक है। कर्म के द्वारा ही करके ही आप किसी परिणाम को हासिल कर सकते हैं। और उन्होंने ये भी बताया कि आपके आज की वजह से आपका वर्तमान कभी प्रभावित नहीं हो, इसलिए आपको अपने आज को और भी ज़्यादा बेहतर बनाने की आवश्यकता है। यानी कि हमेशा कोशिश करें कि अपने आज में अपने जीवन को जी सके। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर। उनकी मुख्य शिक्षाओं के बाद ज़ाहिर सी बात है कि हमें कुछ ऐसी एक पुस्तक की आवश्यकता थी ताकि हम लंबे समय तक उनकी बातों को कहीं ना कहीं लिख कर रख सके। तो विनय पिटक जो कहीं ना कहीं उनके विनय पिटक हमें बताता है महात्मा बुद्ध के नियम एवं मूल उपदेश के बारे में। जीवन की घटनाएँ नहीं है, प्रिंसिपल्स के बारे में बताता है विनय पिटक। सूत पिटक हमें संघ के नियम के बारे में यानी रूल्स के बारे में बताता है और अभिधम्म पिटक हमें आध्यात्मिक विचार यानी स्पिरिचुअलिज्म के बारे में जानकारी देता है। उपनिषद का एक शाब्दिक अर्थ होता है अपने शिष्य के पास बैठकर ज्ञान के को प्राप्त करना। और ये बातचीत का एक संकलन है और इसके अंतर्गत चिंतकों के द्वारा मृत्यु के बाद, ये ध्यान में रखिएगा, के खोज में ढूंढे गए उत्तर हैं। इस ये उनके मृत्यु के बाद संकलन के तीनों ग्रंथ हैं। जैन धर्म के बारे में बात करेंगे, हमने यहाँ पर बुद्धिज्म के बारे में बात की। जैन धर्म की अगर बात करते हैं तो जैन जो शब्द है वो डिराइव्ड हुआ है संस्कृत शब्द से, जिसका मतलब है विनर यानी जीत लेना किसी चीज को। महावीर जैन का जन्म 540 बीसी के आसपास हुआ है, कुंडल ग्राम में हुआ है। और ये भी आपको ध्यान में रखना है कि वैशाली बिहार के, के पास हुआ है। और सबसे पहला सरमन यानी उपदेश उन्होंने जम्भीक विलेज में दिया था राजगृह के पास, और उनका जो लाइफ का एंड था वो 568 बीसी में हो गया था पावापुरी में। मैं यहाँ लिख देती हूँ, खैर आगे भी आपको मिल जाएगा। पावापुरी आप ये देख पा रहे होंगे, पावापुरी की इमेज भी आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आ रही होगी। ये महावीर के चरण यहाँ पर दिखाए गए हैं। पावापुरी जो है वो राजगृह है, बचपन का नाम था और उसके बाद वर्धमान जो था उनके बचपन का नाम था। यहाँ पे इक्वल टू का एक साइन यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, ये पावापुरी जगह को मेंशन करके दिखाया गया है, ठीक है। उनके बचपन का नाम वर्धमान था, बाद में वो महावीर जैन के नाम से जाने गए। अगर जैन धर्म के संस्थापकों की बात की जाए तो ऋषभ देव जैन धर्म के संस्थापक थे। कुल मिलाकर 24 तीर्थंकर माने जाते हैं। महावीर जैन जो थे वह स्वयं वज्जी संघ से वास्ता रखते थे, लिच्छवी कुल के थे।
और क्षत्रिय राजकुमार थे। तीस साल की उम्र में उन्होंने घर छोड़ दिया और काफ़ी लंबे समय तक भटकते रहे ज्ञान के तलाश में बारह वर्ष तक। और उसके पास बाद उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। उन्होंने अपने सारे के सारे जो सरमन्स थे, उपदेश थे, वो कहीं ना कहीं आप देखेंगे कि प्राकृतिक भाषा में दिए त्रिरत्न के बारे में उन्होंने बात की है, जो कहते हैं कि भाई राइट मेडिटेशन, सम्यक ध्यान के बारे में बात की है, राइट दर्शन यानी सही दर्शनों की बात की है, राइट कंडक्ट सही आचरण की बात कही है, और उसके बाद जैन धर्म दिगंबर और श्वेतांबर, ये आप देख पा रहे होंगे दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया। दिगंबर वो सारे के सारे लोग जो कि नंग न रहकर भगवान की आस्था में बिलीव रखते थे, और श्वेतांबर जो सफ़ेद कपड़े पहना करते थे। आप ये देख पा रहे होंगे ये सफ़ेद वस्त्र कहीं ना कहीं इशारा करते हैं श्वेतांबर जो संप्रदाय है जैन धर्म का उसके ऊपर। टीचिंग्स की बात करें तो महात्मा बुद्ध ने जैसे शिक्षाओं को गिनाया, महावीर ने भी बहुत सारी शिक्षाएँ दी। वहाँ पर महत्वपूर्ण है अहिंसा के ऊपर काम करना, भोजन के लिए भिक्षा मांगना, ब्रह्मचर्य धर्म का पालन करना, जैन धर्म का समर्थन करना। और उन्होंने ये भी बताया कि इनकी जो शिक्षाएँ हैं वो मौखिक रही काफ़ी लंबे समय के, लेकिन 1500 वर्ष पूर्व गुजरात और वल्लभी में दो यहाँ पर बड़े बड़े कह सकते हैं कि कॉन्फ्रेंसेस हुए जहाँ पर उनकी सारी की सारी बातों को जो मौखिक रही उनको लिखा गया। गुजरात और वल्लभी ये आपको ध्यान रखना है। जैसे जैनिज्म बुद्धिज्म में आप देखेंगे कि चार विशाल कॉन्फ्रेंसेस हुई थी, बिल्कुल वैसे ही जैनिज्म में भी दो यहाँ पर गुजरात और वल्लभी में हुई। संघ क्या है, यूनियन क्या है? तो both Mahavir and Buddha believed that true knowledge can be attained only by living home. उनका ये मानना था महावीर का और महात्मा बुद्ध का कि आपको सच्चे ज्ञान की प्राप्ति अपने घर का त्याग करके ही हो सकती है। विनय पिटक की अगर बात की जाए, जो कि बुद्धिज्म का सबसे बड़ा एक ग्रंथ के रूप में देखा जाता है, संघ के रूल रेगुलेशंस के बारे में डिस्कशन किया गया है। संघ में ब्राह्मण, क्षत्रिय, व्यापारी, मजदूर प्रवेश ले सकते थे। कोई बाउंडेशन ये नहीं था कि भाई पर्टिकुलर कास्ट का आदमी ही इसमें सिर्फ़ यहाँ पर एडमिशन ले सकता है। विहार था तो जैन और बौद्ध भिक्षु पूरे साल एक स्थान पर रहते थे, नहीं रहते थे, भटकते रहते थे, घूमते फिरते रहते थे, इसलिए उन्होंने हर एक डिस्टेंस के ऊपर छोटे छोटे विहार बना रखे थे ताकि समय पड़ने पर वहाँ पर विश्राम किया जा सके। खासतौर पर इन विहारों का प्रमुख प्रयोग होता था वर्षा के समय पर। तो वर्षा जब जब होती थी तब तब जितने भी जैन और बुद्धिस्ट हुआ करते थे उन विहारों में आकर रहते थे। और विहार दान द्वारा प्राप्त किया जाता था, यानी कि जो राजा जैनिज्म और बुद्धिस्ट लोगों को अपने भूमि दान में देता था, वहाँ से, वहाँ पर ही केवल विहार बनाने की आवश्यकता होती थी। और इसमें लोग भोजन, दवा, वस्त्र आदि लेकर आते थे और यहाँ पर आकर दान करते थे। उसके बावजूद विहारों से सारे के सारे मॉन्क्स और जो जैन भिक्षु थे वो अपने जीवन गुजारे भर का जो सामान था वो लोगों से मांग करके काम चलाते थे।
आश्रम व्यवस्था क्या थी? तो आश्रम व्यवस्था आप देखेंगे कि चार भागों में इसको बांटा गया था। पहले अब ब्रह्मचर्य, यानी कि 25 साल तक आपको ब्रह्मचर्य धर्म का पालन करना है, उसके बाद गृहस्थ आएगा, 25 साल के बाद विवाह करेंगे, गृह के बाद आप करेंगे हाउस, यहाँ पर वामप्रस्थ, यानी आप जंगल में रहकर साधना मेडिटेट करेंगे, और पच्चीस पचहत्तर से सौ साल का जो समय यानी नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव ईयर्स होगा, वहाँ पर आप संन्यास को ग्रहण करेंगे। तो कुल मिलाकर डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में इसको डिवाइड किया गया था। तो ये रहा जैनिज्म और बुद्धिज्म के बारे में एक शॉर्ट क्विक रिव्यू मैं लूँगी यहाँ पर जैनिज्म और बुद्धिज्म के बारे में कि मैंने आपको क्या क्या पढ़ाया। तो जैनिज्म और बुद्धिज्म के बारे में आपने पढ़ा कि जैनिज्म और बुद्धिज्म के सबसे पहले फाउंडर कौन थे, हमने इसके बारे में बात की। फिर हमने उनके ग्रंथों और बुक्स के बारे में बात की, यानी कि हमने सोर्सेज को डिस्कस किया कि कौन सा सोर्स हमें कहाँ से जो है अचीव होता है। फिर हमने ये भी जाना कि उनकी प्रिंसिपल्स क्या थी, उनके शिक्षाएँ कौन कौन सी किस तरीके की थी। और आखिर में हमने ये जाना कि विहारों का और संघों का क्या इम्पोर्टेंस है और किस तरीके से लास्ट में हमने कंक्लूड किया कि किस तरीके से ये कॉन्फ्रेंसेस और संघ एक कॉमन लाइफ में कॉमन ह्यूमन बीइंग को इम्पैक्ट करती हैं। तो this is all about the class everyone. I hope this class is very helpful. और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा इससे इस चैनल को। आपको pdf मिलेगी टेलीग्राम में, जो कि ग्रुप है हमारा बीट द Competition, जो कि आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन के ऊपर। ये एक सैंपल कार्ड आपको नजर आ रहा होगा, बाकी के सैंपल कार्ड्स आपको टीचिंग एप्टीट्यूड और बाकी सबके सब जितने भी कार्ड्स हम आपको दे सकते हैं इन शॉर्ट क्विक रिवीजन के लिए, वो सारे के सारे आपको मिलेंगे हमारे telegram channel पर। ये उसका स्कैनिंग एक पेज आपको नजर आ रहा होगा, जहां से लॉगिन करके आप हमारे telegram channel से डायरेक्टली जुड़ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ बने रहने के लिए। कल मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर के साथ।